दोस्तों साल 1998 से 2002 के बीच अर्जन्टीना में बहुती सीवियर एकॉनमिक डिप्रेशन चला था जिसको दी अर्जन्टाइन ग्रेट डिप्रेशन कहते हैं तब से अर्जन्टीना आर्थिक संकट जेल रहा है इनकी करेंसी लगातार गिर रही है देश में साल भर ट्रिपल डि के प्राइसेस के प्राइसेस 100% के ऊपर चले जाते हैं और इससे भी ज्यादा ट्रेजडी इनके साथ ये हुई कि लंबे समय से गंभीर सूखे की स्थिती 2019 से लगातार साउथ अमेरिका को प्रभावित कर रही है एस्पेशली अर्जन्टीना और यूरुग्वे को जहां हा पारिश बिल्कुल भी नहीं हो रही है जिसकी वजह से इनके वेजिटेशन को एक्स्ट्रीम लॉस हो रहा है